बच्चों, हम जानते हैं कि ब्रिटिश शासनकाल की 200 वर्ष की समयावधि पूर्ण होने के पश्चात 15 अगस्त सन 1947 को हमारा देश आज़ाद हुआ था और उस समय हमारी अर्थव्यवस्था किस रूप में हमको हासिल हुई, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। हम जानते हैं कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तब हमारी अर्थव्यवस्था काफ़ी पिछड़ी हुई और गतिहीन अवस्था में थी। कृषि जो कि काफ़ी पिछड़ी हुई थी। तो ऐसा होने का कारण ये है कि अंग्रेजी शासक का उस समय केवल दो उद्देश्य था। भारत से कच्चा माल इंग्लैंड में निर्यात होता रहे और वहाँ से निर्यातित जो उत्पादित वस्तुएं हैं वो भारत के बाज़ार में बिकता रहे। और इन दो उद्देश्यों को पूरा करने के लिए उन्होंने कई नीतियाँ अपनाई। जैसे पहला है, उन्होंने खाद्यान्न फसल की जगह व्यापारिक फसलों का उत्पादन ज़्यादा किया। दूसरी बात है, उन्होंने जमींदारी प्रथा अपनाई, जिसमें कृषकों का ज़मीन पर से हक बिल्कुल चला जाता है। तीसरी बात है, हमारे देश में जो हस्तशिल्प कला थी, बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थी पूरे विश्व भर में, वो उन्होंने समाप्त कर दिया और साथ ही साथ लघु उद्योग को भी समाप्त कर दिया। तो इस प्रकार से बिल्कुल उनके इशारे पे ही उत्पादन या अर्थव्यवस्था चलती थी। तो जिस कारण से हमारे देश के लोगों का काफ़ी शोषण होता रहा और वो अपना स्वार्थ सिद्ध करते रहे। उन्होंने जो भी काम किया सिर्फ अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए। यदि उन्होंने रेलगाड़ी का विकास किया तो केवल इसी उद्देश्य से कि हमारे देश से कच्चा माल निर्यातित होते रहे इंग्लैंड के लिए, इंग्लैंड से उत्पादित माल हमारे देश में कोने-कोने में बिकता रहे और उनका बाजार विस्तृत हो जाए। उनका देश हमारे देश के क्षेत्रफल से 20 गुना कम था और जनसंख्या भी 1947-48 में हमारे देश की तुलना में 6 गुनी कम थी। उसके बावजूद भी वो निरंतर धनी देश बनता चला गया और हमारा देश निरंतर पिछड़ा हुआ होता चला गया। इस बात को सही ढंग से बताने के लिए मैं कुछ शीर्षकों को बताना चाहूँगी। जैसे पहला है, स्वतंत्रता के समय हमारे देश की अर्थव्यवस्था की प्रकृति। दूसरी बात है, स्वतंत्रता के समय हमारे देश का ढांचा कैसा था। और तीसरी बात है, स्वतंत्रता के समय हमारे देश की विशेषताएं क्या थी।
तो चलो सबसे पहले हम देखते हैं हमारे देश की अर्थव्यवस्था की प्रकृति। देश की प्रकृति के बारे में डॉक्टर कर्म सिंह गिल का कहना है कि हमारा देश स्वतंत्रता के समय अर्धविकसित, गतिहीन और सामंतवादी अर्थव्यवस्था थी। द्वितीय विश्व युद्ध ने इसे घिसी हुई अर्थव्यवस्था बना दिया तथा विभाजन के बाद यह विच्छेदित अर्थव्यवस्था बन गया था। अब कर्म सिंह गिल ने जिन बातों की व्याख्या की उनको हम अब विस्तृत ढंग से समझेंगे। पहला आता है अर्धविकसित अर्थव्यवस्था। अर्धविकसित अर्थव्यवस्था वह व्यवस्था होती है जिसमें लोगों की प्रति व्यक्ति आय बहुत ही कम होती है, उपभोग का स्तर बहुत निम्न होता है, राष्ट्रीय आय भी कम होती है और उत्पादन बिल्कुल पिछड़ी हुई स्थिति में होता है। जन्म दर, मृत्यु दर दोनों ज़्यादा होती है और पूरी तरह से विदेशी निर्भरता होती है। तो इन सब का कारण क्या है? तो इनका कारण हम देखेंगे। सबसे पहला कृषि प्रधान देश। 1948 की बात करें तो उस समय हमारा देश कृषि प्रधान देश था। देश की अधिकांश मतलब 70% जनसंख्या कृषि से जुड़ी हुई थी और राष्ट्रीय आय का 50% भाग कृषि से ही आता था। लेकिन हमारे देश की कृषि तब भी पिछड़ी हुई स्थिति में थी। उस समय उत्पादन जो है, हम यदि देखें तुलनात्मक रूप से, हमारे देश में कृषिगत उत्पादन एक हेक्टेयर में 110 किलोग्राम होता था, जबकि जापान में एक हेक्टेयर में 748 किलोग्राम होता था, मतलब सात गुना ज़्यादा। तो इस प्रकार से कृषि प्रधान देश जहाँ होता है वहाँ लोगों का विकास काफ़ी धीरे से होता है। दूसरी बात है उद्योगों का कम विकास। हमारे देश में उद्योगों का बहुत ही कम विकास हुआ। थोड़े बहुत जो उद्योग हुए, जैसे कपास है, चीनी है, माचिस है, इनका उत्पादन तो हुआ, लेकिन जो भारी और मशीनरी वस्तुएं हैं, जैसे मशीन है, पेट्रोलियम है या लोहा इस्पात उद्योग है, इनका विकास बहुत कम हुआ। और जितने भी छोटे मोटे उद्योग थे वो इतने पिछड़े हुए थे कि उत्पादन का स्तर बहुत ज़्यादा निम्न होता था। तीसरी बात आती है प्रति व्यक्ति आय।
उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में हमारे देश की प्रति व्यक्ति आय बहुत कम थी। उस समय 230 रुपये प्रति व्यक्ति आय थी, जिससे गुजारा सही ढंग से नहीं हो पाता था। न पर्याप्त भोजन मिल पाता था, न पर्याप्त वस्त्र और न ही आवास की व्यवस्था थी। तो लोगों की स्थिति बिल्कुल ही जर्जर सी बनी हुई थी। फिर आते हैं आधारभूत संरचना का विकास। हमारे देश में आधारभूत संरचना की स्थिति उस समय बहुत कम थी, बहुत कम विकास हुआ था। आधारभूत संरचना माने बिजली है, आवागमन के साधन है, संचार साधन है, जो किसी देश के विकास के लिए आवश्यक है। उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में हमारे देश में जो बिजली है उसकी उत्पादन क्षमता 2100 मेगावाट थी। रेलवे लाइन तिरपन हजार पाँच सौ छियानवे किलोमीटर थी और सड़क एक सौ पचपन हजार किलोमीटर थी। मतलब देश की आबादी को देखते हुए, क्षेत्रफल को देखते हुए ये काफ़ी कम था। अब हम दूसरी स्थिति को देखते हैं, गतिहीन अर्थव्यवस्था। हमारा देश उस समय गतिहीन था। मतलब गतिहीन अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था होती है जहां विकास बहुत ज़्यादा धीरे-धीरे होता है। हमारे देश की अर्थव्यवस्था बिल्कुल गतिहीन थी, जिसका कारण है प्रति व्यक्ति आय। हमारे देश में 1948 में प्रति व्यक्ति आय वृद्धि दर 5% दर से था और ये पिछले काफ़ी सालों से वृद्धि की दर वैसी ही बनी हुई थी, यानी विकास हो ही नहीं रहा था। दूसरी बात है जनसंख्या का वितरण। जब किसी देश का विकास होता है, जनसंख्या का वितरण जो है कृषि से हट करके उद्योग की ओर आता है। लेकिन नहीं, हमारे देश में उस समय भी कृषि पर ही निर्भरता थी। कृषि पर उस समय 70% जनसंख्या थी। उसके पहले की बात करें तो हम कम से कम उससे 30-40 साल पहले की स्थिति बताते हैं। उस समय 62% थी, वो बढ़ करके 70 में पहुंच गई। लेकिन उद्योग की तुलना में कृषि पर निर्भरता ज़्यादा रही। फिर औद्योगिक ढांचा, वह भी काफ़ी कमज़ोर था। हमारे देश में उद्योग तो होते थे, लेकिन बहुत कम उद्योग पनपते थे और जो उद्योग थे वह भी काफ़ी निम्न स्तर से उत्पादन होता था, क्योंकि आधुनिकता का अभाव था।
फिर तीसरी बात आती है अर्ध सामंती अर्थव्यवस्था। अर्ध सामंतवाद उसे कहते हैं जो न तो पूर्ण सामंतवाद होता है, न पूर्णतः पूंजीवाद। सामंतवादी अर्थव्यवस्था में पूरा जो है भूमि जमींदारों के हाथ में सौंप दिया जाता था। किसान वहाँ पर उत्पादन करते थे और काफ़ी मोटी रकम लगान के रूप में चुकाते थे। तो ऐसे ही आय कम, जो आय प्राप्त हुई वो भी लगान में चुका देते थे। और इसका फ़ायदा कौन लेता था? मध्यस्थ, बिचौलिए जिसको कहते हैं, ये फ़ायदा लेते थे और कम दाम में कृषकों से खरीद करके ऊंचे दाम में बाजार में बेचते थे। फिर दूसरी बात आती है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। पूंजीवाद का अर्थ है पूंजी इकट्ठा करना। तो इस समय जो उद्योग पनपे थे वो केवल पूंजी इकट्ठा करने के उद्देश्य से, अर्थात व्यापारिक फसलों के द्वारा जो उद्योग पनपता था, जैसे सूती वस्त्र है, चीनी है, जूट है, ऐसे उद्योगों का चलन ज़्यादा हुआ। और कृषि की बात करें तो जो कृषि होती थी वह भी पूंजी प्रधान होती थी। हमारे देश के बागानों में जो कृषि होती थी अधिकांश व्यापारिक कृषि, जैसे चाय है, कहवा है और रबर है, जिनका निर्यात करके काफ़ी मात्रा में आय प्राप्त करना। लेकिन इन दोनों में ब्रिटिश शासन का ही नियंत्रण था। इनका प्रबंध ब्रिटिश शासन के द्वारा ही किया जाता था। फिर चौथी बात जो कर्म सिंह गिल ने कही, घिसी हुई अर्थव्यवस्था। घिसी हुई अर्थव्यवस्था उस व्यवस्था को कहते हैं जहां पर उत्पादन बहुत घिस घिस के होता है, अर्थात उत्पादन जो होता है, मशीनों का प्रयोग जो होता है वह थोड़े समय के बाद टूट फूट हो जाता है मशीनों में, लेकिन फिर उसे सुधारने की कोई व्यवस्था नहीं होती थी। तो वो टूटे फूटे मशीनों के द्वारा ही उत्पादन होगा। तो आप समझ सकते हैं टूटे फूटे मशीनों में यदि उत्पादन होगा तो क्या उत्पादन का स्तर अच्छा होगा या ज़्यादा मात्रा में होगा? नहीं हो सकता है ना। उत्पादन भी कम होता था, जो उत्पादन होता था वो भी बहुत ही घिसे पीटे ढंग से उत्पादन होता था, अच्छी क्वालिटी नहीं होती थी, तो उसकी मांग बाजार में कम होती थी। फिर पांचवी बात आती है विभाजित अर्थव्यवस्था। जब हमें स्वतंत्रता हासिल हुई तब हमारे देश का विभाजन हो गया, पाकिस्तान और भारत दो भागों में बढ़ गया। अब जब बटा तो कुछ समस्याओं से हमें सामना करना पड़ा। जैसे पहला है खाद्य समस्या।
उस समय जब विभाजन हुआ, पश्चिमी पंजाब का क्षेत्र और सिंध, ये पूरा पाकिस्तान को चला गया। ये क्षेत्र हमारे देश के अनाज का भंडार था। तो इनका जब पाकिस्तान में चला गया तो हमें अनाज की कमी महसूस हुई। दूसरी बात है कच्चे माल की कमी। हुआ ऐसा कि विभाजन में कृषिगत जमीन पाकिस्तान को चली गई और उद्योग भारतवर्ष में रह गए। अब उद्योग चलाने के लिए कच्चे माल की आवश्यकता थी जो अपने देश में कम थी, तो हमें फिर अन्य देशों से आयातित करना पड़ा। तीसरी बात है उद्योगों को हानि। जब उद्योग स्थापित किए गए तो उत्पादन क्षमता वहाँ पर ज़्यादा थी क्योंकि कच्चे माल पर्याप्त मात्रा में होते थे। तो जैसे जूट का एकाधिकार भारत को था, तो अब कच्चे माल की कमी आ गई। कच्चा माल कम आएगा तो उत्पादन क्षमता का पूरा पूरा उपयोग नहीं हो पाया, तो लागत ज़्यादा बैठने लगी। अब लागत ज़्यादा होगा तो उत्पादित वस्तु का मूल्य बढ़ेगा। तो इस प्रकार उत्पादित वस्तु का मूल्य बढ़ने पर उत्पादक को घाटा सहन करना पड़ा। फिर आता है परिवहन की समस्या। जब विभाजन हुआ तो 9000 किलोमीटर रेल लाइन पाकिस्तान के हिस्से में चली गई, तो अब रेल यातायात भी हमारा प्रभावित हुआ। अब बाजार भी संकुचित हो गया, क्योंकि पहले पूरे भारतवर्ष में जो उत्पादन होता था पूरे क्षेत्र में वह बिकता था। अब बहुत सारा पोर्शन पाकिस्तान को चला गया। अब उतना क्षेत्र हमारे बेचने से या विक्रय करने से वंचित रह गया, तो मतलब पूरी पूरी बिक्री नहीं हो पाती थी। फिर विदेशी ऋण की समस्या। जब विदेशी ऋण दिया जाता था तो पूरे भारतवर्ष के लिए दिया जाता था, अब वो पाकिस्तान के हिस्से में भी चला गया, तो हमारे हिस्से में कम आया। और उस समय पाकिस्तान को 300 करोड़ रुपए का भुगतान भारत को करना था, जो आज तक नहीं हो पाया। और इसके साथ ही साथ विभाजन जब हुआ, काफ़ी दंगे फसाद उस समय सहन करने पड़े, तो उससे देश ने संपत्तियों का भी नुकसान हुआ, जान मान की भी हानि हुई। तो ऐसी कई समस्याओं से हमको गुजरना पड़ा था और कुल मिलाकर के हमारे देश की स्थिति बहुत ही बुरी थी।